My name is Siti Bukta आज हम लोग करने वाले हैं Kind of sentences sentences के types जिनमें साज हम लोग दो टाइप करेंगे जिनका नाम है imperative और exclimatory sentence imperative sentence and exclimatory sentence sentences के बहुत टाइप होता है जिसमें साज हम सिर्फ दो करेंगे imperative sentence और exclimatory sentence सबसे पहले आते हम लोग imperative sentence imperative sentence क्या होता है इसकी मैंने definition गहीती है a sentence a sentence that expresses a command कोई command express कर रहो request request ये desire is known as imperative कोई भी sentence जब कोई command किसी के ऊपर command दे रहा हो कि ये करो, वो करो ठीक है, request हो ये फिर desire हो तो उसको उम लोग के कहते है imperative sentence for example बाली shut the door उसको सिधा order दे दिया shut the door command है न, order दे न, इस command shut the door उसको बाली जाके दर्वाज अब बंद करो उसको order था command था तो ये कौन से sentence वो imperative sentence कौन से sentence वो imperative sentence दूसर एक्जामपल बेखते है please do this just now सबसे पहले के लिखा है please please पढ़ते ही पता चलता है ये request हो रही है request हो रही है please इसको कर दो अधी please do this now तो ये क्या हो जाएगा हमारा imperative sentence imperative sentence या है न, command ये request ये desire command, request, ये desire अगर किसी sentence में हो रहा है तो वो क्या होगा imperative sentence इसके लागा और बहुत सारे examples होते है just do this now उसको अभी के अभी करो ये बोल रही है यहाँ पर क्या लिखा please do this now please लगा दिया do this now please do this now अगर मैं इसको order में बोलू तो कैसे बोलूँगी do this now तो वो भी क्या हो जाएगा imperative sentence हो जाएगा इसके बाद next sentence है exclamatory sentence next sentence है exclamatory sentence our sentence that expresses कोई भी sentence जो क्या express करता हो some strong and sudden feeling जो एकदम से sudden feeling होती ना एकदम से कोई feeling आपी किसे को देख कर या एकदम से कुछ भी बोल पड़ते हैं किछी चीज को देखे हैं अभाव क्या बात है तो वो सब sudden feelings हो दी हैं हमारी बस कुछ देखा एक feeling गई जो साथ के साथ हमारे मूँ से वो बात निकल गई तो वो sudden feelings को हम लोग इस ओन आप exclimatry sentence को उन संटेंस को क्या बोला गाएगा exclimatry sentence कोई बीज़े से बहुत अच्छा मोसम होता है तो हम लोग भार जाए कर देखे हैं एकदम से बाहर निकले इसके कुछ इग्जामपल्स हो बीडिफुल देखा हमने गई पे एकदम तो रोज को देखे बोला हाँ बुटिफुल दिस अब ये आगे लगा हो है तो इसको इस संतेंस को आप लोग interrogative sentence नहीं मानना कि अगे हाँ लिखा हो तो शादी interrogative sentence तो नहीं इसका मतलब है आग बुटिफुल दिस रोज इस अब बुटिफुल दिस रो इस रोज इस बहाँ निकलें इसमें आपे exclimatory sentences में और एक चिज़ हमेशा याद रखेगा जितले भी exclimatory sentences होते हैं उनके end में ना full stop आएगा ना question मार जाएगा exclimatory sign आएगा जो की ये होता है इसको गोलते exclimatory sign कौन से जाए? exclimatory sign और उधर ही imperative sentences में full stop आता है और exclimatory sentences में आता है exclimatory sign तो ये थे imperative और exclimatory sentences तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो अच्छा लगा है तो प्लीज से लाइक करें शेयर करें और एसे वीडियोस देखने के लिए मेरा चानल सब्सक्राइब करें थैंक यू